अगर आप किसी के साथ सिर्फ पैसे या क्रीड के लिए है तो इसका अंसही नहीं हो सकता इसी कंसेप के साथ आज के हमारी मुवी कैनियन यह होलिवड के एक ठिलर मुवी आती है स्टार्ट करने से वहले में आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा रगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा अभी ना किसी देरीगे इस्पनेशन स्टार्ट करते हैं मुवी के स्टार्टिंग में हम हमारी चार मेंन कैरेक्टर को देखते हैं ये मुवी हमारी होलिवड में सेट हुई है हमारा मेन कैरेक्टर जिसका नाम में क्रिशन ये मुवी का प्रोडूसर होता है उसके गर्फरेंड हमारी और एक मेन कैरेक्टर है उसका नाम में टैरा आज क्रिशन अपनी असिस्टन जीना उसके बॉइफरेंड रायन के साथ डिनर कर रहा था एक्चुली क्रिशन की मुवी में रायन एज लीड हिरो काम कर रहा है ये सब जीना के रिकमेंडेशन से हुआ था यहाँ पर इनकी बातची चल रही थी जिसमें क्रिशन कहता है जीना और रायन तुम दोनों की जोड़ी बहुत ही अच्छी लगती है रायन भी क्रिशन और टैरा को कॉम्प्लिमेंट करता है इसे explain करते हैं क्रिशन ने का कि हम दोनों एक दूसरी के साथ तो है पर फिर भी हम किसी और के साथ इंटिमेंट हो सकते है पसिव एक दूसरी के साथ हो ना होता है इसका मतलब है टैरा और क्रिशन यह दोनों डेटिंग एप यूज़ करते है घर पर लड़के लड़कियों को बुलाते है और उनके साथ इंटिमेंट होते है पर यह सब एक दूसरी के सामने ही करते है टैरा के लिए बात ज़रा परस्नेल थी वो नहीं चाहती थी कि किसी को भी इसके बारे में पता चले इसी वज़े से वो ज़रा अन्कमवडेबल हो के क्रिष्चन को लगता है कि इस तरीके से रिलेशन्शिप होने की वज़ेसे और टैरा पर ट्रस्ट कर सकता है यह सारी जीज़े रायन को बहुत ही अजीब लगिये क्रिश्चन कहता है कि इसमें अजीब कुछ भी नहीं इसके बाद इनका टीनर खतम हुआ गहराने पर टारा क्रिश्चन पर बहुत गुस्सा थी वो गहती है तुम्हें ये सब चीज़े उन्हें बतानी नहीं चाहिए थी प्रिवेट बात है? हमें प्रिवेट रखनी चाहिए तुम तुम साइकोलोजी से जिस तरह से बात करते हो ये तुम्हारे लिए परशनल है ये चीज़े में तुमसे कभी नहीं पूछती है क्रिश्चन उसे रिलाक्स करने के लिए कहता है इसके बाद इन्होंने डेटिंग आप से एक लड़के को बुलाया हुआ था इसके साथ इंटिमेट हो गए इंटिमेट होते वक्त इन्होंने रिकॉर्ड भी किया था घर पर जीना रायन से वुश्टी है तुम्हें टैरा लगी कैसी वो बहुत ही ब्यूटिफुल है रायन कहता है कि फिर से शुरू मत हो जाओ मुझे सिर्फ तुम ही अच्छी लगती हो जीना कहती कि कास्टिंग के वक्त टैरा ने तुम्हें कास्ट करने के लिए बहुत सारा फोर्स डाला था इसी वज़े से शाय तो थोड़ा सा शक कर रही है अगले दिन टैरा जब शॉपिंग के लिए जा रही थी तुसे लगता है कि उसका कोई पीछा कर रहा है आज वो शॉपिंग मॉल में रायन सी मिली एक्चुली इन दोनों में रिलेशन्शिप थी इसके बाद उनका ब्रेकप हुआ था और फिर टैरा क्रिशन के साथ है अभी कुछ विक्स पहले दोनों फिर से मिले तो फिर से इनका अफेर कंटिनू हुआ है अब मिलने के बाद रायन टैरा से गयता है तुम्हें क्रिशन के साथ नहीं रहना चाहिए मैंने कल नोटिस किया क्यों तुम्हें किस तरीकी से ठीट करता है तुम उसके साथ कभी भी खुश नहीं रह सकती टैरा कहती है खुश रहने के लिए मैं उसके साथ नहीं हूँ जब यह दोनों रिलेशन्शिप में थे तुम दोनों struggling actors है तो इनके पास कभी भी पैसे नहीं होते थे कभी-कभी घर का rain भी पे नहीं कर बाते थे इतने struggle में जीना टैरा को सही नहीं लगा इसलिए उसने रायन को छोड़ दिया था वो क्रिशन के साथ है क्योंकि उसे safe लगता है क्रिशन वैसे भी कोई सही गारिक्टर नहीं उसके एक friend है जिसका नाम है Cynthia वो हमेशा उसके पास जाता है और directly intimate होता है एक दिन सिंथिया उसके साथ intimate होते वक्ट उसे किस करने लग गई क्रिशन कोई सही नहीं लगता वो कहता है हम दोनों के बीच कोई भी प्यार नहीं है हम सिर्फ intimate हो सकते है उसे कोई भी attachment नहीं चाहिए इस बात से सिंथिया को बहुत बुरा लगा कहती है फेसे वापस मताना अगली दिन क्रिशन की असिस्टन जीना ने टैरा को बात करने के लिए कैफे में बुलाया जीना कहती है कि हमारे डिनर अच्छा था रायन को भी क्रिशन पसन आया था इधर उधर के उन्होंने बाते की वा जीना ने टैरा को उसके plans पूछे टैरा एक्च्वल में थोड़ी सी uncomfortable थी वो क्रिशन के साथ जब relationship में कई थी तो कुछ और चाहती थी अब life से कुछ और चाहती है इनकी meeting एक्च्वल में क्रिशन ने plan की थी वो जानना चाहता था इधरा के mind में चल क्या रहा है उसे शक है इशाय तो उस पर cheat कर रही है जीना क्रिशन को कहती है इटारा बहुत ही normal लग रही थी आज कल रायन को पैसो की problem है उसकी movie की shooting स्टार्ट होने वाली है पर इसमें भी उसे ज़ादा कुछ पैसे मिलेंगे नहीं जिस बार में वो part time काम करता है उस बार के owner के पास हो गया उससे उसने extra shift मांगी बार का owner ये gay था और जिनें भी पैसो की जरूत होती थी उन्हें वो exploit करता था वो Ryan के साथ भी intimate होने की कोशिश कर रहा था पर Ryan वहाँ से चला जाता है इसके बाद वो Tara से मिला उसके साथ intimate हो गया एक्चुली Christian, Tara और Ryan पर नज़र रख रहा था उसे पता चल गया कि इन दोने में affair है अब Ryan को torture करने के लिए Christian डारेक्टली मूवी के डारेक्टर के पास गया उससे गहता है एक राद तुम Ryan को तुमारे पास बुलाओ उसे कहो कि उसे अब ये रोल नहीं मिलने वाला अगर उसे रोल चाहिए तो तुमारे साथ उसे intimate होना पड़ेगा ये बाद डारेक्टर को पसंद नहीं आई वो ये करने नहीं वाला था पर किशन गयता है यहाँ पर बहुत सारे डारेक्टर है मैं किसी को भी हायर कर सकता हो अपने जौब जाने की फियर में ये डारेक्टर ही करने के लिए मान जाता है एक दिन जिना के आईपैट पर रायन क्रिशन का शेडूल देखता है उसमें से सिंध्या का नाम उसका पहचान का था सिंध्या वही लड़की है जिसके पास जाकर क्रिशन इंटिमेट होता था रायन ने सिंध्या के बारे में जिना से पूछा जिना कहती है कि सिंध्या फिटनेस कोच बन चुकी है पर उसे पता है क्रिशन उसके पास क्यों जाता है रात में दोनों बाट टब में थे तभी Tara के बारे में बात करे थे जिना कहती है उस दिन में Tara से मिली और वो मुझे डरी हुई से लग रही थी आज रहा थी Ryan को director को call आया जैसा Christian ने director को कहा था Ryan को blackmail करने के लिए वो ही director ने किया Ryan को अपना job रखने के लिए डायेक्टर के साथ इंटिमेट होना पड़ेगा इस बार अपने हालाद से रायन तंग आ चुका था वो कॉम्प्रमाइज कर लेता है अगली दिन टैरा को एक मैसेज मिला जिसमें लिखा था तुमारी लाइफ खत्रे में है ये उसे बहुत याजीब लगा वो कृष्चन से बहान बनाती है ये अपने फ्रेंड से मिलने के लिए जा रही है जिसने मैसेज किया था उसे मिलने के लिए जा रही थी कृष्चन को समझ में आ गया वी कुछना गुछ तो गड़बड है वो टैरा के रूम में जाकर उसका मोबाइल चेक करता है टैरा ने अवे भी नोटिस किया कि उसका कोई ना कोई तू पिछा कर रहा है टैरा अड्रेस वर पोजी तो एक्चुल में सिंध्या का अड्रेस था सिंध्या कहती है क्रिश्चन जब तुमारे साथ रिलेशन्शिप में आया उससे पहले हो मेरे साथ था टैरा गहती है ये कोई बड़ी बात नहीं उसकी बहुत सारी गल्ड्रेंट रह चुकी है उसे इससे कोई भी फरक नहीं बढ़ता सिंध्या कहती है क्रिश्चन बहुत ही डेंजरस है मुझे पता है कि वो तुमारे साथ भी गेम्स खेलता होगा टैरा कहती कि हमारी रिलेशन्शिप अलग है तुम इसे समझ नहीं सकती सिंध्याने कहा हमारी रिलेशन्शिप भी तुमारी तरह ही थी एक दिन उसने बहुत सारे लोग को घर पर बुलाया मेरे साथ वो जबदस्ती इंटिमेंट हो गए मुझे हस्पिटल में एडमिट करना पड़ा था वो वान करे थी कि क्रिशन से वो दूर चली जाए टैरा कहती है तुम केरफूल नहीं थी क्रिशन मुझे कभी भी हट नहीं कर सकता वो कुछ भी बात नहीं मानती और घर आ जाती है जैसे कि हमें पता है कि इस शन ने टैरा का फोन ले लिया था इससे उसने रायन और टैरा की बीच में जोबी हुआ इस सब की इंफॉर्मेशन निकल वाली है वो बहुत ही गुस्सा हो गया था रात में टैरा जब घर पर आई तो कहता है कुछ लोग हमारे यहां आने वाले है टैरा भी कहती कि बुला लो उसे कोई भी प्रॉब्लम नहीं था रात में तीन-चार लोग इनके साथ आए और यह सारे मिलकर इंटिमेट हो गए अगली सुबा हम देखते हैं कि रायन सिंथिया से मिलने के लिए आया हुआ था इसका मतलब है यह दोनों मिले हुए है यह दोनों अच्छे फ्रेंड्स है तो सिंथिया ने टैरा को सब कुछ जूट खा था एक्चुली क्रिशन ने कभी भी सिंथिया को हट नहीं किया आज दिन भर रायन ने नोटिस किया था कि उसका कोई ना कोई तो पीछा कर रहा है उसने फाइनल यह उस आदमे को पकड़ लिया और कहा यह जाओ और क्रिशन को बता दो कि मैं उससे नहीं डरता उसे जो भी करना है वो यह सब कर सकता है इसके बाद रायन एटियम से पैसे निकालने के लिए गया पर रायन ने उसका अकाउंट हैक करकर उसके सारे पैसे गायब कर दिये थे इस बाइन बहुत ही जादा गुस्सा हो जाता है अगली सुबा जब टैरा उठी तो उसका फोन उससे कहीं भी मिल नहीं रहा था वो कॉल लगाती है तो क्रिशन के पास है उसे कन्फरंट करती है कि मेरा मोबैल तुमारे पास क्यो क्रिशन में उस्वर गुस्सा हो गया वो कहता है मुझे पता है कि तुम में और रायन में अफेर है वो आउट आफ कंट्रोल होकर उसने सिंत्या को हर्ट भी किया रायन आज बहुत ही डिस्टरब था वो आफ्टरनून में ही ड्रिंक कर रहा था तो उसकी गल्प्रेंट बोश्ती है कि हुआ क्या वो कहता है कि मुझे मूवी नहीं मिलने वाली टायरा और उसके बारे में सब कुछ उसने उसे बता दिया जीना बहुत ही ज़ादा गुस्सा होके वो गहती है कि अभी क्या भी यहां से चले जाओ मैं ध्यान में रखूंगी कि कवे भी किसी भी मूवी में तुम काम ना करो टायरा को मारने के बाद क्रिशन को बुरा लग रहा था तो अपने साइकोलोजिस्ट के पास हुगया वो उससे कहता है कि नॉर्मली मैं ऐसा कुछ भी नहीं करता पर मैरा कंट्रोल चला गया था इस ठेरपी में आना क्रिशन को सही नहीं लगता उसके फादर ने उसे गंबल सरी किया इसी वज़े से उसे आना भढ़ता है उसके पास कोई आप्शन नहीं क्योंकि उसके सारे पैसे उसके फादर ही देते है वो थेरेवी करने के बाद और भी जादा घुसा हो जाता है वो डारेक्ली सिंधिया के बास आया उसे बुशता है तुमने टैरा से जोट क्यों कहा सिंधिया सिर्फ क्रिश्चन का अटेंशन पाना चाहती थी Christian बात्रूमें जाकर कपड़ी चेंज करता है वो जब बहार आया तो उसके हाद में नाइफ थी उसने सिंथिया को मार डाला वो Ryan को कौल लगाता है कहता है तुमने सिंथिया के साथ किया क्या वो Ryan को सिंथिया के मर्डर में फसाना चाता था Ryan जल्दी से सिंथिया के पास पहुचा और वो बहुत ही डर जाता है इसके बात जब Christian घर पर आया तो टारस सब कुछ कपड़े वगरा पैक करकर यहाँ से निकल जाने के लिए रेडी थी वो Christian से बुछती है अगर तुम जाते हो कि मैं यहाँ से चली जाओ तुम्हें कुछ फरक ने परता तुम्हें यहाँ से चली जाओंगे Christian ने कहा कि अगर तुम्हें जाना है तो तुम जा सकती हो पर तुम्हें मेरे लिए एक काम करना पड़ेगा अगर तुम्हें पुलिस ने पूछा तो बताना कि आज पुरा दिन मैं तुम्हें तुम्हें साथ था तुम्हें कन्फिस्ट होगे वो पुछते हैं तुमने ऐसा क्या किया Christian कहता है कि मैं तुम्हें जैसा कहा है सिर्फ वही करो अगर तुम नहीं करती है तुम्हें रायन को मार डालूंगा और तुम्हें पता है कि मेरे पास इतने पैसे है कि कुछ भी कर कर मेहा से भाग सकता हो टैरा के पास भी कोई आप्शन नहीं था रायन को बचाने के लिए उसे पुलिस से जोट बोलना ही पड़ता है इसके बाद मुवी में डैरेगली एक साल बीच चुका है टैरा अपने न्यू बॉर फ्रेंड के साथ एक डवल डेट पर आई हुई थी टैरा की फ्रेंड की गर्ड फ्रेंड एक क्रिशन को जानती है उसने टैरा से पूचा एक साल पहले मर्डर हुआ था क्या तुम्हें उसके बारे में कुछ पता है टैरा कहती कि कोई भी पकड़ा नहीं गया एक सस्पेक्ट था पर उसके खिलाफ कोई जादा एविडन्स नहीं मिले इसका मतलब है क्रिश्चन रायन को फ्रेंड तो करना चाहता था पर रायन इससे बच गया ये फ्रेंड बुछती है क्या अभी भी तुम क्रिश्चन के कॉन्टाइक में हो टैरा गयती है हमारा एक साल पहले ब्रेक अप हो गया उसके बाद हम सिर्फ सोशल मीडिया पर एक्टिव है कोई भी परसनल कॉन्टाइक नहीं रखते इसके बाद ये फ्रेंड बात्रूम गई और उसने रायन को कॉल लगाया एक्च्वल रायन टैरा की बारे में जानना चाता था क्या वो कैसी है इस फ्रेंड की वज़े से उसे टैरा का हाल पता चल चुका है ये एक दुसरे से प्यार तो करते थे पर दोनों लाल जी थे टैरा क्रिश्चन के साथ थी क्योंकि उसे सेफटी चाहिए थी रायन जीना के साथ था क्योंकि उसे मूवी मिल पाए अलगर अग पार्टनर के होने के साथ भी ये दोनों चीट करते रहे फाइनली इनकी रिलेशनशिप का एक डार्क एंड हुआ ये कभी भी एक साथ हो नहीं सकते है इसे एक डार्क एंडिंग के साथ ये मूवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा ये बहुत सारी हम फिर से मिलेंगे और एक निमूई के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखे